आज आपसे बात करी हूँ, King of All Mudras, खेचरी मुद्रा के बार में बात करी हूँ, खेचरी मुद्रा लगाने से आपका जो focus है, concentration है वो बहुत जादा बढ़ता है, अगर आप spiritually grow करना चाहते हैं, तो आपको खेचरी मुद्रा जरूर लगाना चाहिए, इसका जो proper concept है वो यह है, important हमारे sense organs है, एक है eyes, जो कि चारों तरफ हम देखते रहते हैं, और कई चीज़ें जो हमारे मन में जाती है, दूसरा है tongue, हम देखा है, आपने notice किया है, हम कितना कुछ खाते हैं, different चीज़ें बोलते हैं, gossip करते हैं, यह सारी चीज़ें tongue करते हैं, एक शब्द किसी के जिंद जगी बरबाद कर सकती है, तो यह जो second है, यह nerve जो है, इसे हमें control करना पड़ता है, तो इसे आपको turn करना है, अंदर की तरह है, पहले hard palate तक लेके जाएं, उसके बाद धीरे-धीरे करके soft palate तक लेके जाएं, तो आपको यह ध्यान रखना है, कि आपको जोबर्दस्ती नही करती हूं, त्राटत, मन को बिल्कुल शुन्य कर देती हूं, उसके बाद eyes close करके, मैं लिंग मुद्रा लगाती हूं, फिक हेचरी मुद्रा लगाके, शिव जी को शिव लिंग को अपने अंदर देखती हूं, यह जो nectar यहां से गिरता है, उस nectar से मैं उनको जल अर पिप करती गड़ की देखिए, इत विल है, नमस्ते, और नमश्यू